अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Sweet and Savouries by Chef Sumera. उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और हमारी रमज़ान सीरीज़ 2024 खूब मज़े से इंजॉय कर रहे होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत ही मज़े की मैं एक recipe बना रही हूँ जिसका नाम है lacha rolls. इतनी ये कोई पॉपुलर recipe है और हर किसी को ये पसंद होती है। इस recipe की एक जो स्पेशल खासियत है वो ये कि ये आराम से एयर फ्राई हो सकती है। हम सबको एक ये रमज़ान में इशू होता है कि फ्राई नहीं खाना, बहुत ज़्यादा फ्राई खा के तबीयत ख़राब हो जाती है। तो ये आप बनाकर आराम से फ्रीज़ करें और जब दिल चाहा इसको निकाला, हल्का सा ऑयल से ब्रश किया और इसको आपने 10 मिनट के लिए एयर फ्रायर में 180 पे आराम से एयर फ्राई कर दिया। और अगर आप फ्राई करेंगे तो मैं जिस तरह आपको फ्राई करके बताऊंगी उस तरह आप इसको फ्राई कर सकते हैं। ये उसके लिए बड़ा अच्छा लगता है, इफ्तारियाँ जब हम भेजते हैं ना तो ये recipe उसके लिए बहुत अच्छी है। चलें, lacha rolls के लिए यहाँ पर हमने chicken को स्ट्रिप्स में काटना है। आधा किलो chicken है, फिंगर्स, स्ट्रिप्स, जो भी आप इसको बोलो, ठीक है। इसको मैं मैरिनेट करूँगी एक अंडा, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टीस्पून, लाल मिर्चों का पाउडर 1 टीस्पून, ये आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। Salt 1 teaspoon, soya sauce 2 tablespoons, chilli sauce 2 tablespoons, chilli garlic sauce 1 tablespoon। और इसमें एक चीज़ जो मैं ऐड करूँगी वो है पिंच ऑफ ऑरेंज कलर, उससे बहुत अच्छा एक टच आता है, बिल्कुल एक ड्रॉप पिंच। मैदा 2 टेबलस्पून। अब इन सारी चीज़ों से हम अपने chicken के फिंगर्स को मैरिनेट करेंगे 1 से 1.5 घंटा।
और फिर क्या हम करेंगे ये आपको बताएंगे। अब हम लच्छे और रोल्स कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर मैंने ली है रोल पट्टी, आप समोसा पट्टी भी ले सकते हैं। मेरे पास रोल पट्टी है तो मैं रोल पट्टी यूज़ करूँगी। इस तरह से आप थोड़े थोड़े से पैचेस में लेकर और इसको आप रोल करोगे और फिर हम इसके काटेंगे अच्छी तेज छुरी लेके बारीक स्ट्रिप्स या lacha बनाना है तो इसको हमने लच्छे की शेप पे काटना है। अच्छा, ये बस एक ख्याल रखिएगा कि जो रोल की ट्रायंगल पट्टी होती है ना वो नहीं लीजिएगा, ठीक है। आप समोसे की ले लो या रोल की चौकोर वाली ले लो, ठीक है। अब इसको हम अपने डालेंगे बोल में और अभी तक इसका lacha बना नहीं है। lacha कैसे बनेगा मैं आपको दिखाऊंगी जब तक हम ये एक सेकंड वाला बैच भी ले लेते हैं, क्योंकि हमारी आधा किलो chicken है। जितना पतला होगा उतना इजीली आपसे कटेगा, मोटा होगा ना तो वो जान ज़्यादा लगेगी। ये देखें, अब आपने इसको इस तरह से सेपरेट हाथ से करना है, ये आराम से हो जाता है ताकि कोई भी चिपकी भी हो तो वो सारी स्प्रे अलग से वो हो जाए। अब सेकंड बैच आपको दिखाते हैं जिसने मिस किया है। कोई इतना मुश्किल नहीं है, बहुत आराम से, तेज़ छुरी हो, पतली पतली स्ट्रिप्स आराम से काटें, ठीक है। ये देखें माशाल्लाह हमारे लच्छे अच्छे से कट गए। अब हम क्या करेंगे, अब हम आप समझें थोड़ा थोड़ा अपने बोर्ड पर या मार्बल टॉप पर रखेंगे। एक पीस उठाएंगे अपनी स्ट्रिप का और इसको हम फिर रोल्स हैं राइट, तो हम इसको रोल की तरह रोल करेंगे। बहुत लाइट हाथ से, जेंटल हाथ से, ठीक है। ये इसमें मॉइस्चर है, अंडा है, तो ये आराम से रोल बन जाता है। चलें आपको दिखाते हैं एक और ये आराम से फ्रीज हो जाता है, पूरा महीना भी नहीं ख़राब होगा। थोड़ा सा जो हमारा एक्स्ट्रा है वो हम वापस से इसमें डाल देंगे। इसका साइज़ आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं। रोल्स हैं तो मैं इसका लंबा रख रही हूँ, आप छोटा भी कर सकते हैं। जो ये एक्सेस है ये बेशक इसकी ज़रूरत हमें नहीं है। देखें कितने आराम से कवर हो जाता है। दिखने में मुश्किल लगता है बट है नहीं। एक्स्ट्रा आप सारा निकाल दो। इसका फ्राइंग टाइम है, क्योंकि chicken बिल्कुल कच्ची है, ठीक है, तो इसका frying time is about 8 to 9 minutes. Deep fry होगा ये गरम तेल में। आप इसको इस तरह भी रोल कर सकते हो और उस तरह भी रोल कर सकते हो। ये मैं आपको दोनों तरीके बता रही हूँ। ये देखें, दोनों तरीकों से आपको बता दिया। जो एक्सेस है उसको आप निकाल दो। अच्छा, मैंने सिर्फ एक चीज़ की थी कि इनको हल्का सा सेट करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए मैंने इसको फ्रिज में रख दिया। क्योंकि chicken बिल्कुल कच्ची है तो आप इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें। ओवरलैप नहीं करना है इनको। और इसको फ्राई करने का बिल्कुल मीडियम लो है ताकि जो हमारी lacha है ये क्रिस्प हो, वरना होगा क्या कि ये सॉगी हो जाएगा और क्रिस्प नहीं बनेगा। लाइट गोल्डन कलर आना चाहिए, chicken भी गलनी चाहिए, chicken भी हमारी अंदर पूरी कच्ची है। और अगर एयर फ्रायर में डालना है आपने, इसी तरह इसको दो तरीके बता रही हूँ आपको, फ्रीज करना है इसी तरह आप इसको एयर टाइट बॉक्स में फ्रीज कर दें, पूरा महीना ख़राब नहीं होंगे, ठीक है। और अगर एयर फ्रायर में डालना है इसी तरह से आपने उसको उठाया, हल्का सा ऑलिव ऑयल से ब्रश किया, ऑयल से ब्रश किया जो आपके घर में यूज़ होता है, और उसको एयर फ्रायर में 5 मिनट्स के लिए डाला। फिर साइड को चेंज किया, ब्रश किया और 5 मिनट्स के लिए डाल दिया। 5 मिनट्स हो गए, ये आराम से हो रहा है, इसको मैंने बिल्कुल छेड़ा नहीं है, आप भी नहीं छेड़ेंगे। इसका फ्राइंग टाइम है 10 to 12 minutes. 5 minutes हो गए, डीप फ्राई हो रहा है, खुद ही होगा ये। देखिए आपको जब लगे कि इस पर कलर आ रहा है तो फिर आप इसको बेशक थोड़ा सा टर्न कर देना। ये देखिए माशाल्लाह, अभी इसको थोड़ा सा है, इस तरफ से मैंने टर्न किया है, ये देखें फ्राई होके माशाल्लाह कितने खूबसूरत हो जाते हैं, ये आराम से बन जाते हैं। बस थोड़ा सा अगर आपको इसको सेट करना है तो आप इसको 5-8 मिनट फ्रिज में या जल्दी है तो फ्रीज़र में रख दें। ये हम निकालेंगे बैच, फिर मैं अपना दूसरा डालूंगी। देखें पूरे 10 मिनट हो गए, इसका माशाल्लाह आप कलर देखो और ये कितनी क्रिस्प है, ये देखें। सारे एक कलर निकालिएगा और पहले किसी छन्नी में, स्ट्रेनर में, ताकि सारा इसका एक्सेस ऑयल ड्रेन आउट हो जाए। फिर हम इसको डालेंगे अपने प्लेटर में, काफ़ी तेल होता है। अब मैं अपना दूसरा बैच फ्राई करूंगी और फिर हम मिलते हैं आपसे सर्विंग पर। ये देखें यहाँ पर हमारे lacha rolls बनकर तैयार हो चुके हैं। थोड़ा सा अगर मैं आपको दिखाऊं कि ये माशाल्लाह कितने क्रिस्पी बने हैं, ये देखें इसके लच्छे आप देखें। इसी तरह अगर आप बनाएं, फ्राई करें थोड़ा सा सेट करके, तो ये बिल्कुल ज़बरदस्त से बनेंगे। I hope ये recipe आपको अच्छी लगेगी, ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। आप घर में बना सकते हैं, बहुत सिंपल तरीका है। आपको दोनों तरीकों से फोल्डिंग मैंने बता दी थी। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।